Good morning dear students. आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड की EVS chapter number ten what is cooking means cooking means क्या होता है? पकना होता है। चलिए देखते हैं इस चैप्टर में। ये ढेर सारे हमारे यूटेंसिल्स हैं जो हम अपने किचन में यूज़ करते हैं। देखिए ये क्या है? ये कुकर है। This is cooker, this is fry pan, है ना। This is tawa, this is pot, this is kadhai, ये सारे बर्तन हैं। और दिस इज़ ये पूरी निकालने वाला, ये सारे पिक्चर्स हैं। और ये डॉटेड लाइन है, डॉट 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 ये रखी है। देखिए क्या है इनका use. Look at the picture, picture को देखिए। Colour the space which have dots in them. क्या करना है, जो डॉट्स दी हुई हैं उन्हें क्या करना है, आपको कलर करना है, ठीक है। What do you see, तो आपको क्या दिखाई दिया? आपने जो डॉट्स दी हैं उन्हें कलर कर दिया आपने। मान लीजिए आपने इन्हें ऐसे ऐसे करके कलर फिल कर दिया आपने सारे में। आपको ये जो डॉट्स दिए हैं इन सारे में कलर फिल करना है, ओके। आपको इसमें भी कलर करना है। आपको इस तरीके से पूरे पिक्चर में कलर कलरिंग फिल कर देनी है, ठीक है। फिर आपको ये बर्तन क्लियरली दिखाई देंगे, ये जो बर्तन रखे हुए हैं ना, ये ये ये, फिर आपको क्लियरली ये दिखाई देंगे। What do you see, तो आपको कौन कौन से बर्तन दिखाई दे रहे हैं आपको यहाँ स्पेस में। In the picture you must have found some utensils that are looked for cooking. चलिए पहले इसमें देखते हैं क्या क्या बर्तन आपको दिखाई दे रहे हैं। चलिए देखते हैं क्या क्या बर्तन हमें दिखाई दे रहे हैं। कढ़ाई, तवा, मटका मीन्स पॉट, सॉस पैन मीन्स जिससे आप दाल वगैरह निकालते हैं, करछी, करछुल, लैडल, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ladle, spatula, sieve spoon and pressure cooker. ये सारे नेम हैं जो जो कि बर्तन इसमें बने हुए हैं, यूटेंसिल्स सारे इसमें बने हुए हैं। ये प्रेशर कुकर है, ठीक है, ये प्रेशर कुकर, सॉस पैन, तवा, ये सारे यूटेंसिल्स हैं जो यहाँ पर पिक्चर आपको दिखाई देगी। In the picture you must have found some utensils that are used for cooking. इस पिक्चर में कुछ ऐसे बर्तन हैं जो कुकिंग के लिए यूज होते हैं।
Are there any other utensils used in your house for cooking? क्या आपके घर में खाना बनाने के लिए, कुकिंग मीन्स खाना बनाने के लिए कुछ दूसरे बर्तन भी यूज़ किए जाते हैं? अगर हाँ तो उनके आपको यहाँ पर नेम लिखने हैं कि आपकी मम्मा खाना बनाने के लिए और कौन से बर्तन यूज़ करती हैं, वो आपको लिखना है यहाँ पर। What are utensil made of? Utensils जो हैं वो किस चीज़ के बने होते हैं? देखिए बर्तन किस चीज़ के बने होते हैं? बर्तन स्टील के बन सकते हैं, वुड के बनते हैं, एल्यूमिनियम के बनते हैं, ग्लासेस के बनते हैं, आयरन के बनते हैं और कॉपर के बनते हैं। इन सब के बर्तन बनाए बनते हैं। Okay, ask some elder peoples what kind of utensils were used earlier. आप अपने अपने एल्डर्स से पूछिए, किसी घर में कोई भी होगा, आपके बड़े दादा दादी नाना नानी, उनसे पूछिए कि आप लोग पहले कौन से बर्तन यूज़ करते थे, what were they made of, वो किस चीज़ के बने होते थे, है ना। आपको अपने एल्डर्स से पूछना है। We do not cook all the things that we are eat. जो हम खाते हैं वो सभी चीज़ें हम कुक नहीं करते हैं। Find out which things we eat raw, और पता करिए कि हम क्या चीज़ें जो है वो रॉ खाते हैं। रॉ मीन्स कच्ची खाते हैं। Which ones we cook before eating, और कौन सा हम खाने से पहले वो कुक करते हैं। Which are the things we eat both cooked and raw, और कौन सी चीज़ें जो है हम कच्ची भी खा सकते हैं और पका कर भी खा सकते हैं। Fill in the blanks, fill in the table given below. चलिए नीचे एक टेबल दी हुई है, उसे आपको फिल करना है। Things that are eaten raw, वो चीज़ें जो हम कच्ची खाते हैं, यहाँ पर लिखना है नीचे। Things that are eaten cooked, वो चीज़ें जो हम पका कर खाते हैं। Things that are eaten both raw and cooked, और वो चीज़ें जो हम कच्ची भी खा सकते हैं और पका कर भी खा देखिए जो कि चीज़ें हम कच्ची खा सकते हैं वो क्या क्या खा सकते हैं? Orange, sugar cane, watermelon, jamun, apricot, ये सारी चीज़ें हम कच्ची खा सकते हैं। थिंग्स दैट आर कुक्ड, और वो चीज़ें जो हम पका कर खाते हैं, meat, fish, potato, mushrooms and rice, ये सारी चीज़ें हम क्या करके खाते हैं? पका कर खाते हैं। और वो चीज़ें जो हम दोनों कच्ची भी खा सकते हैं और पका कर के भी खा सकते हैं, कैरेट, मैंगो, कैरेट मीन्स क्या होता है? मूली, चीज़, अनियन, टमाटो, ये सारी चीज़ें हम दोनों तरीक़ों से खा सकते हैं।
Have you seen a chapati being made in the kitchen or any other where else? क्या आपने किचन में कभी रोटियाँ या कहीं भी रोटी बनते हुए देखा है? There are so many things to be done for this. इस चीज़ की रोटियाँ बनाने के लिए बहुत सी चीज़ें करनी पड़ती हैं। Taking out flour in a utensils, हमें यूटेंसिल में, अब यूटेंसिल मीन्स क्या होता है? बर्तन। किसी बर्तन में पहले हमें आटा लेना पड़ता है। Kneading kneading it into a dough, इसको फिर हमें आटा इसका बना गूंथना पड़ता है। Making small balls of the dough, फिर हमें इसकी छोटी छोटी बॉल्स बनानी पड़ती हैं, छोटी छोटी गोलियाँ बनानी पड़ती हैं। रोलिंग आउट द बॉल्स, फिर उन्हें रोलिंग रोलिंग करना पड़ता है, मीन्स बेलना पड़ता है हमें बड़ी बड़ी बनाने के लिए। And then cooking it on the fire, फिर हमें इसे पकाना पड़ता है। After all this the chapati reaches your plate, इस इन सब कार्यों के बाद आपकी प्लेट तक रोटियाँ पहुँचती हैं। आपकी मम्मा बहुत मेहनत करती हैं। After so much of efforts, बहुत मेहनत करने के बाद ये आपकी प्लेट तक रोटी बनकर पहुँचती है। Go to the kitchen and अपने किचन में जाइए and observe something being cooked, और ऑब्जर्व करिए कि कोई चीज़ अगर बन रहा हो, आपके कुछ पक रहा हो तो उसे ऑब्जर्व करिए। What all was done to be cook it, उस चीज़ को कुक करने के लिए क्या क्या चीज़ें करनी पड़ती हैं, आप जाके अपने किचन में ये ऑब्जर्व करना है आपको। राइट द सीक्वेंस, और उनका सीक्वेंस भी लिखना है कि सबसे पहले क्या किया, फिर देन आफ्टर आपको उनका सीक्वेंस लिखना है। Don't forget to write the name of the items being cooked, और क्या चीज़ पक रहा है आपको उनका नाम भी लिखना है। Look at the notebook of your classmates and discuss in a group, फिर अपने नोटबुक में लिखना है और फिर अपने क्लास में डिस्कस भी करना है। ओके, उनके आइटम्स के नेम लिखने हैं आपको यहाँ पर। मान लीजिए आप आपके किचन में क्या बन रहा है, आपकी मम्मा राइस बना रही हैं, तो आपको यहाँ पर राइस लिखना है। ओके, फिर आपकी उसकी सीक्वेंसेस लिखना है कि राइस बनाने के लिए सबसे पहले आपने आपकी मम्मा ने क्या किया, फिर यूटेंसिल्स में पानी पोर किया, फर्स्ट स्टेप है ना, देन राइस को वॉश किया, सेकेंड स्टेप, देन फिर उसको आपकी मम्मा ने चावलों को उसमें यूटेंसिल में डाल दिया, फिर इस तरीके से आपको उसकी स्टेपिंग लिखनी है। ठीक है, You have seen that food items are cooked in a variety of ways. आपने देखा होगा कि फूड आइटम्स जो है कई तरीक़ों से पकाए जाते हैं। सम आर बेक्ड, किसी को तो बेक किया जाता है, एंड सम आर फ्राइड, और कुछ कुछ जो है वो फ्राई किए जाते हैं तेल में। सम आर रोस्टेड, और किसी किसी को तो रोस्ट किया जाता है, वाइल सम आर स्टीम्ड, और कुछ को स्टीम किया जाता है। स्टीम मीन्स भाप में पकाया जाता है, रोस्ट मीन्स उनको आग में, जैसे आग में रोस्ट किया जाता है, आग में भूना जाता है, है ना, उसी तरीके से बेक्ड मतलब बेक करना और फ्राइड मीन्स तेल में तलना। ये सारे वेज हैं जिससे हमारे फूड आइटम्स जो हैं वो कुक किए जाते हैं। Given below are different methods of cooking. नीचे जो है वो अलग अलग मेथड्स दिए हैं कुकिंग के। Write the names of the things of two things cooked by each. उनके नेम लिखने हैं कि कौन कौन सी चीज़ें कुक की जाती हैं। Add some more methods और of cooking to the list and give examples to, और उनके एग्जाम्पल भी देने हैं और कुछ मेथड्स भी लिखने हैं यहाँ पर, कुछ दो और मेथड लिखने हैं आपको। देखिए method of cooking, roasting, roasting करके क्या क्या पकाते हैं हम, चिकन भी पका सकते हो, ब्रिंजल मीन्स बैंगन। बॉइलिंग का किस किस फूड आइटम्स को करते हैं हम, मिल्क को और एग को। फ्राइंग किसको करते हैं, फ्राइंग मीन्स तलना, पोटैटो एंड फिश को। बेकिंग किसको करते हैं, केक को और ब्रेड को। ये सारे बेक किए जाते हैं जब भी जाके हमारे तक पहुंचते हैं ये। और दो और मेथड है, steaming and grilling. Steaming means भाप में पकाना, ग्रिलिंग मीन्स जो लोहे की, लोहे की चीज़ों पर पकाई जाती हो, ठीक है। स्टीमिंग मीन्स किस किस चीज़ को हम स्टीम करके पकाते हैं, इडली को और मोमोज़ को। आपने मोमोज़ तो बहुत खाए होंगे। ग्रिलिंग मीन्स जो लोहे की सरिया होती है ना, रॉड सी, उनके ऊपर हम फ़िश वगैरह या पनीर वगैरह को रख के ग्रिल करके पकाते हैं, ठीक है, फ़िश और पनीर को। What is cooked, what is use to cook food in your house. आपके घर में खाना कुक करने के लिए, पकाने के लिए आपके घर में क्या चीज़ यूज होता है। Draw a picture in the notebook. आपको एक पिक्चर भी ड्रॉ करनी है एंड उसका राइट इट्स नेम, और उसका नेम भी लिखना है आपको कि आपकी मम्मा आपका घर में जो है वो खाना किस पर बनाती हैं, गैस चूल्हे पर, स्टोव पर या किस चीज़ पर, इंडक्शन पे। आपको नेम लिखना है उसका और उसकी पिक्चर भी ड्रॉ करनी है आपको। Okay, identify the pictures, pictures को आपको आइडेंटिफाई करना है गिवन बिलो, जो नीचे दी हुई हैं, एंड राइट देयर नेम्स, और उनके नेम्स भी लिखने हैं।
What produces heat in each of them और हर एक में क्या प्रोड्यूस कितनी हीट प्रोड्यूस होती है? Match the pictures with the list आपको पिक्चर को लिस्ट से मैच करनी है। Matching can be with more than one things also matching एक से ज़्यादा भी हो सकती हैं। देखिए ये पिक्चर्स दी हुई हैं और और ये इसके लिखा हुआ है कि क्या चीज़ यूज़ होता है आपकी इस पिक्चर में। देखिए, इसमें, इस चूल्हे में क्या यूज़ होता है? इसमें यूज़ होता है काउडंग केक्स मीन्स जो हम, जो बनाते हैं आमतौर पे उपले या लकड़ियों लकड़ियाँ वगैरह, इसमें काउडंग केक्स भी यूज़ होता है और वुड भी यूज़ होता है। और ये इनमें किस चीज़ का यूज़ होता है? इसमें कोल का यूज़ होता है। और इसमें गैस चूल्हे में किस चीज़ का यूज़ होता है? गैस का, एलपीजी गैस, ओके। और ये दिस इज़ सोलर कुकर, ये सूर्य की रोशनी से हीट होता है, ये सनलाइट। और ये इसमें क्या चीज़ यूज़ होता है? इसमें केरोसिन ऑयल मीन्स मिट्टी का तेल यूज़ होता है। और ये लाइट से चलती है तो इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। इन चीज़ों का ये आपको इस तरीके से मैचिंग करनी है। इस, इससे आपकी दो मैचिंग है, वुड एंड काउडंग केक्स, लकड़ियाँ और उपले, इन दो चीज़ों से ये चूल्हा जलाया जाता है, जो कि गाँव में अधिकतर यूज़ होता है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, मेक एंड ईट। आपको खुद बनाना है एंड then ईट, और फिर खाना है उसके बाद। सोक होल होल मूंग दाल, आपको सोक करना है मूंग दाल को, मूंग दाल के सीड्स को ओवर ओवरनाइट इन वाटर, पूरी रात को, पूरी रात के लिए आपको पानी में भिगो के रखना है किसे, मूंग दाल के बीज को। मीन्स जो पूरा साबुत मूंग दाल होता है उसे आपको पानी में भिगोना है। इन द मॉर्निंग, मॉर्निंग में आप क्या देखेंगे, in the morning wrap the soaked moong dal in wet cloth. फिर आपको सुबह होने पर उस मूंग दाल को एक भीगे कपड़े में आपको निकाल लेना है और उसे ढक देना है। Take it out after a day, फिर आपको उसे एक दिन के बाद फिर निकालना है उसमें से। क्या आपको, do you find any difference, क्या आपको उसमें कोई डिफरेंस दिखाई दिया, कुछ अंतर दिखाई दिया उस मूंग दाल में, भीगे हुए मूंग दाल में?
फिर आपको क्या करना है? Add sliced onion tomatoes salt lemon juice to the moong dal and mix it. फिर आपको क्या करना है उसमें? प्याज को काट के, टमाटर को काट के, सॉल्ट और लेमन जूस उस मूंग दाल में आपको उसमें ऐड करना है और उसे मिला देना है। Share it with your classmates और अपने क्लासमेट के साथ आपको उसे, उस मूंग दाल को शेयर भी करना है। Which are the other things you can prepare without cooking और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप प्रिपेयर कर सकते हैं बगैर पकाए, बगैर कुकिंग किए हुए। और उनके राइट their names और उनके नेम भी लिखने हैं आपको। And the method of preparing them और उनको बनाने का आपको मेथड्स भी लिखना है। One example is given below एक एग्जाम्पल आपको नीचे दिया हुआ है। चलिए देखते हैं। यह है लेमन वाटर नींबू पानी बनाने का मेथड दिया हुआ है। मिक्स शुगर इन वाटर आपको शुगर जो है वो चीनी जो है पानी में मिक्स करना है। ऐड लेमन जूस फिर उसमें लेमन जूस ऐड करना है। स्ट्रेन इट फिर आपको उसे मिला देना है। लेमन वाटर इज़ रेडी अब आपका लेमन वाटर जो है वो क्या है? रेडी है। चलिए चलिए बनाते हैं हम मैंगो शेक बनाते हैं, है ना? फिर क्या करना है आपको? कट मैंगो इनटू पीसेस आपको मैंगो को पीसेस में कट करना है। ऐड शुगर एंड मिल्क अब उसमें हमें क्या ऐड करना है? शुगर और मिल्क को ऐड कर देना है। मिक्स इट उसे मिक्स कर देंगे। मिक्स इट वेल उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के लिए हम मिक्सर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंगो शेक इज़ रेडी अब आपका मैंगो शेक जो है वो क्या है? रेडी है। इसी तरीके से हम क्या बनाएँगे? अब सैंडविच बनाते हैं। कट टोमेटोज एंड क्यूकम्बर हम टोमेटोज और क्यूकम्बर को कट करेंगे। टोमेटोज मीन्स टमाटर, क्यूकम्बर मीन्स क्या होता है? ये तो आप सभी को पता ही होगा। Applying butter on one side of the bread slice अब एक साइड पर ब्रेड ब्रेड में एक साइज़ एक साइड पर आपको क्या अप्लाई करना है? बटर बटर लगाना उसमें। Put vegetables on the bread slice अब उसमें हमें वेजिटेबल्स सब्जियों के पतले पतले पीसेस काट कर रखना है। Cover the bread bread slice with another one फिर दूसरे ब्रेड ब्रेड से हमें उसे कवर कर देना है। फिर आपका सैंडविच ये रेडी हो जाएगा। चलिए तो आपका चैप्टर यहीं पर एंड होता है। टिल देन नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।